नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ सोनाली। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Mallikarjun Kharge ने संभाली कांग्रेस की कमान, अध्यक्ष बनते ही खड़गे का ऐलान, आधे पद 50 साल से कम उम्र के लोगों को देंगे। गुजरात चुनाव से पहले Arvind Kejriwal का हिंदुत्व कार्ड, पीएम मोदी से की भारतीय करेंसी पर लक्ष्मी गणेश की फोटो छापने की मांग। Maharashtra में जल्द होगा मंत्रिमंडल का विस्तार, devendra fadnavis का दावा, नए चेहरों को मिलेगी जगह। हिजाब पर ओवैसी का बड़ा बयान, बोले एक दिन कोई हिजाबी पीएम बनेगी, बीजेपी ने किया जमकर पलटवार। ड्रग्स तस्करी के खिलाफ अमित शाह का बड़ा एक्शन, हजारों किलो ड्रग्स किए गए नष्ट। आज की सबसे पहली खबर में बात करेंगे कांग्रेस को मिले नए अध्यक्ष की। कांग्रेस में 24 साल बाद गांधी परिवार से बाहर का कोई कांग्रेसी अध्यक्ष चुना गया है। Mallikarjun Kharge आधिकारिक तौर पर कांग्रेस अध्यक्ष बन गए हैं। एआईसीसी मुख्यालय दिल्ली में चुनाव अधिकारी मधुसूदन मिस्त्री ने उन्हें जीत का प्रमाण पत्र सौंपा। अध्यक्ष बनने के बाद अपने पहले भाषण में खड़गे ने पार्टी में 50% पद 50 साल से कम उम्र के लोगों को देने का ऐलान किया है। डॉक्टर साहब, क्या खड़गे कुछ बदलाव कर पाएंगे कांग्रेस में?
अजीब विडंबना है। देखिए, जब इस तरह का कोई बदलाव किसी संगठन में आता है तो लोग नए जनरेशन को वो बैटन देते हैं कि आने वाला जनरेशन जो है वो यंग ब्लड वो संगठन को आगे लेकर के जाएगा। 24 साल से जो अध्यक्ष बनी हुई थी सोनिया गांधी, वो अपने से बुजुर्ग व्यक्ति को पार्टी का कमान दे रही। तो ये अपने आप में जिस बदलाव की बात हो रही थी वो बदलाव तो हुआ नहीं। और अभी सर्टिफिकेट दिया जा रहा है कार्यक्रम के दौरान केसी वेणुगोपाल वो भाषण देते हैं और भाषण में नाम ही गलत पढ़ देते हैं। गांधी परिवार के प्रति जिस तरह की चमचागिरी करने की जो आदत सबकी हो गई है, आपका नया नया अध्यक्ष चुना गया है, वेणुगोपाल बोल दे रहे हैं कि हमारे नए अध्यक्ष मल्लिकार्जुन गांधी खड़गे को गांधी कह रहे हैं, तो बदलाव क्या खाक आएगा? ये दरअसल अध्यक्ष की टोपी पहनाई गई है खड़गे साहब को, वो भी इस उम्र में 80 साल के हैं। बेचारे कहां कहां ट्रेवल करेंगे, मुझे तो समझ भी नहीं आ रहा। किसी यंग शख्स को अगर आपने बैटन दिया होता तो कुछ ऊर्जा आती, तो आपने चुना है एक ऐसे नेता को अध्यक्ष के रूप में जो गांधी परिवार के इशारों पे उठेगा, बैठेगा, नाचेगा, भाषण देगा और उनके मुताबिक फैसला करेगा। मतलब कोई बदलाव नहीं होना है। De facto president Congress party के सोनिया गांधी के दौरान भी राहुल गांधी थे और अभी भी राहुल गांधी हैं और आगे भी राहुल गांधी ही रहेंगे। इसलिए बदलाव की उम्मीद करना बेवकूफी है।
जी डॉक्टर साहब, जहां एक तरफ खड़गे ने कांग्रेस अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाल ली है, तो वहीं दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal अब अपना वोट बैंक संभालने में जुट गए हैं। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने केंद्र सरकार से एक बड़ी मांग की है। Kejriwal ने भारतीय करेंसी पर गांधी जी के साथ साथ लक्ष्मी गणेश की तस्वीर छापने की मांग की है। गुजरात चुनाव से पहले Kejriwal ने हिंदुत्व का दांव खेला है। दिल्ली के सीएम ने कहा कि वो इसके लिए जल्द ही पीएम नरेंद्र मोदी को चिट्ठी लिखेंगे। डॉक्टर साहब, क्या ये सब चुनावी ड्रामा है?
Arvind Kejriwal हिंदुस्तान की राजनीति के नटवर लाल हैं। अचानक से देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश से इन्हें प्रेम हो गया। चुनावी हिंदू, कुछ दिन पहले तक ये स्वास्तिक का मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन अचानक से इन्होंने चिट्ठी लिख दी। ये प्रधानमंत्री मोदी के डंडे का असर है। गुजरात में इसके सारे रास्ते बंद हो गए। इनको फीडबैक मिल गया कि गुजरात में अगर आप हिंदुत्ववादी बनकर वहां पे वोट नहीं मांगेंगे तो आपको कुछ वोट नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये जो इनका जो बददिमाग सीएम का जो चेहरा था गोपाल इटालिया, उसने जिस हिसाब से महिलाओं के ऊपर अभद्र टिप्पणियां की, खास करके उन हिंदू महिलाओं के ऊपर जो भागवत कथा में जाया करती, इनको समझ में आ गया कि भाई वोट नहीं मिलने वाला। फिर इसकी चोरी पकड़ी गई जब दिल्ली का एक मंत्री हिंदुओं का धर्मांतरण कर रहा था, आम आदमी पार्टी के लोग वोट मांगने जा रहे थे तो उनको बाकायदा घर के बाहर ही रोक करके लोग पूछ रहे थे कि तुम एंटी हिंदू पार्टी के हो, इधर वोट मांगने आना भी मत। जब इसे फीडबैक मिला तो इसने पैतरेबाजी कर दी। और दूसरी एक और चीज जिसे समझना जरूरी है, ये Kejriwal ये कह रहा है कि भाई नोटों के ऊपर देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश की तस्वीर होनी चाहिए।
चलो भाई, अचानक से चुनावी हिंदू जाग गया इसके अंदर, लेकिन ये बताएगा कि भाई वो जो एक खास संप्रदाय है हिंदुस्तान में जो हर चीज़ में थूक का इस्तेमाल करते हैं, नोट भी गिनते हैं तो थूक लगा के, तो क्या चाह रहे हो कि भगवान की तस्वीर वहां पे लगी रहे और उसमें थूक लगता रहे? कोई पॉकेट में रख रहा है, कोई कहीं रख रहा है, कहीं कुछ रख रहा है, कुछ अकल है या नहीं है? आपने क्या समझ रखा है हिंदू देवी देवताओं को कि हर जगह उसका अपमान होता रहे, और वो भी अपने चुनावी फायदे के लिए? गुजरात में तुम्हारी सीटें नहीं आ रही हैं, तुम इसका मतलब सीधे सीधे पहुंच जाओगे कि भाई किस लिए नहीं आ रही है, भाई एंटी हिंदू पार्टी का हमारे ऊपर टैग लग रहा है, कैसे धोया जाए। इसको मालूम है कि एक सेकुलर स्टेट के करेंसी के ऊपर कोई भी रिलीजियस सिंबल नहीं लग सकता, और इंडोनेशिया के नोट पे इसलिए है क्योंकि इंडोनेशिया एक इस्लामिक मुल्क है और वहां हिंदू धर्म से जुड़ी हुई जो चीजें हैं वो उनके कल्चर का हिस्सा है, और इसलिए कल्चरल सिंबल्स तो लगाए जा सकते हैं, रिलीजियस सिंबल्स नहीं लगाए जा सकते। लेकिन इस नटवर लाल को समझाए कौन? ये पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए कुतर्क देने में एक्सपर्ट है।
जी डॉक्टर साहब, तीसरी खबर सीधे Maharashtra से। Maharashtra में मंत्रिमंडल विस्तार जल्द ही होगा, इस बात को खुद उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने साफ किया है। उन्होंने कहा राज्य मंत्रिमंडल का जल्द ही विस्तार किया जाएगा। अपने सरकारी निवास पर उन्होंने ये भी कहा कि ज्यादातर नए मंत्री राज्य मंत्री होंगे। उन्होंने जल्द ही मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा कहा। फिलहाल राज्य मंत्रिमंडल में मुख्यमंत्री eknath shinde समेत 18 Cabinet मंत्री हैं। शिवसेना के eknath shinde गुट के 9 और बीजेपी के 9 मंत्री हैं। डॉक्टर साहब, क्या बीएमसी चुनाव से पहले मंत्रिमंडल विस्तार हो पाएगा?
देखिए, बिल्कुल करना ही पड़ेगा, वो इसलिए कि बहुत सारी सीटें भी खाली हैं और कई सारे जो लोग uddhav Thackeray को छोड़कर आए उनके मन में भी ये भावना है कि उनको मंत्री बनाया जाए। राजनीति है, समर्थन कोई इस तरह से नहीं देता, सबके अपने अपना भविष्य है, सबके पास अपना अपना एम एंड ऑब्जेक्टिव होता है, और खास करके राज्य के स्तर पे हर एमएलए जो थोड़ा बहुत भी सीनियर होता है उसके मन में ये लालसा होती है। लेकिन ये लालसा धीरे धीरे वो एक कह सकते हैं कि गुस्सा में वो तब्दील हो जाता है जब सीटें खाली हो और मंत्री पद के लिए लोगों के नाम के ऊपर चर्चा ना हो रहा हो। बीएमसी चुनाव इसलिए जरूरी है क्योंकि बीएमसी चुनाव uddhav Thackeray के लिए, बीजेपी के लिए, eknath shinde के लिए करो या मरो की स्थिति है।
वो इसलिए क्योंकि अगर भारतीय जनता पार्टी eknath shinde के साथ मिलके बीएमसी से uddhav Thackeray को उखाड़ देंगे तो uddhav Thackeray की राजनीति जो कह सकते हैं कि अस्त की ओर अग्रसर हो जाएगी। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, उनको किसी भी कीमत पे uddhav Thackeray को और बीजेपी को बीएमसी चुनाव जीतना है। और ऐसे में अगर आपके एमएलए ही वो नाराज रहें, उनको लगे कि भाई हम लोगों को इग्नोर कर दिया गया, हमसे ये वादा किया गया था कि भाई आप आ जाओ, सबका कुछ न कुछ हो जाएगा, इसीलिए ये हड़बड़ाहट devendra fadnavis ने कहा कि भाई बहुत शीघ्र किया जाएगा। वो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब बीएमसी चुनाव दरवाजे पे नॉक कर रहा है।
जी बिल्कुल, ऋषि सुनक के ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनते ही भारत में इस पर राजनीति तेज हो गई है। विपक्षी पार्टियां लगातार अल्पसंख्यक कार्ड का इस्तेमाल करके सियासी हमले कर रही हैं। इसी बीच AIMIM के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर हिजाब वाली महिला के पीएम बनने का राग छेड़ा है। उन्होंने कहा कि उनकी इच्छा है कि एक दिन हिजाब पहनने वाली लड़की देश की प्रधानमंत्री बने। डॉक्टर साहब, क्या ओवैसी को ऋषि सुनक से मिर्ची लग गई है?
देखिए, ओवैसी साहब जो कह रहे हैं वो अपने आप में बहुत ही विरोधाभासी है। वो कह रहे हैं भाई हिजाब वाली जो है एक दिन प्रधानमंत्री बनेगी, और जिस हिसाब से ओवैसी राजनीति कर रहे हैं और जिस हिसाब से मुस्लिम रहनुमा हिंदुस्तान में पीएफआई हो या फिर कट्टरपंथ इस्लाम का समर्थन कर रहे हैं, ये सर तन से जुदा होने की जो घटनाएं हो रही है, उससे प्रधानमंत्री क्या, ये तालिबान का कानून लगाएंगे, ये टीचर तक नहीं बनने देंगे। जिस तरीके से महिलाओं के ऊपर पाबंदी मुस्लिम समाज में ये लोग लगाने के चक्कर में हैं, महिलाएं बच्चियां घर से बाहर नहीं निकल पाएंगी, क्योंकि ये मौलवी मौलाना, ये कट्टरपंथी ओवैसी जैसे लोग ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि लड़कियां घर की दहलीज से बाहर अपने पैरों पे खड़े होने के लिए निकली नहीं, इनकी टोपी आंधी में उड़ जाएगी, ये मौलवी मौलाना ये हाथ मलते रह जाएंगे और जो मुस्लिम बच्चियां हैं वो इनको सही इस्लाम का सबक दे देंगी। अब ये बात करते क्यों हैं? ये कट्टरपंथियों को खुश करने के लिए कि भाई देखो हमने कह दिया, भाई इंग्लैंड के अंदर वहां एक हिंदू प्रधानमंत्री बना है, लग गई मिर्ची। ऐसा लग रहा है कि इन लोगों के घर से किसी ने इनकी जायदाद को छीन लिया है।
भाई ओवैसी तो ओवैसी, कांग्रेस पार्टी मातम मना रही है। अरे भाई क्यों? ये लेफ्ट पर कबाड़, ये दलाल पत्रकारों का जो पूरा जत्था है, कहानी निकाल रहे हैं। मैं देख रहा था कि भाई कई सारी वेबसाइट, ये गलती उसने की थी तो ये टैक्स चोरी की थी। अरे भाई एक भारतीय मूल का व्यक्ति इंग्लैंड का प्रधानमंत्री बन रहा है, यूएस में वाइस प्रेसिडेंट बन रही है, ये गर्व की बात है या फिर गुलामी मानसिकता में इतनी इस प्रकार से ये लोग आकंठ डूबे हुए हैं कि इनको हिंदुओं से इतनी नफरत हो गई कि कहीं कुछ अच्छी खबर आती है उसमें ये कुछ ना कुछ नुक्स निकालना शुरू कर देते हैं। Very shameful.
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर में बात करेंगे अमित शाह के ड्रग्स पर चले हंटर की। गुजरात में आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में नशीले पदार्थों को नष्ट किया गया। गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में नारकोटिक्स एजेंसियों ने गुजरात के गांधीनगर में नशीले पदार्थों को नष्ट किया। ये सभी ड्रग्स नशे के खिलाफ चलाए गए विशेष अभियान के अंतर्गत अलग-अलग जगहों से जब्त किए थे। इस ड्रग्स की कीमत 632 करोड़ रुपए आकी गई है। डॉक्टर साहब, ड्रग्स के खिलाफ अमित शाह का कितना बड़ा एक्शन?
देखिए, प्रधानमंत्री ने साफ-साफ कह दिया है कि ड्रग्स और भ्रष्टाचार इस देश में उसकी कोई जगह नहीं है और इसलिए लगातार नारकोटिक्स के ऊपर वहां पे देश भर में कार्रवाई हो रही है, चाहे तमिलनाडु हो चाहे गुजरात हो। देखिए करीब 20-25 हजार करोड़ रुपए का ड्रग्स पिछले कुछ महीनों में पकड़ा गया है। पोर्ट्स के ऊपर निगरानी रखी जाती है और आज जो अमित शाह वहां जाकर के अपनी आंखों के सामने उसे नष्ट करता हुआ देख रहे थे, ये दरअसल एक पॉलिटिकल मैसेज देने की कोशिश की जा रही है। वो इसलिए कोशिश की जा रही है कि जो विपक्ष है वो अनर्गल तर्क देता है मीडिया के सहारे, सोशल मीडिया के, भाई गुजरात में पकड़ा गया हजार करोड़ का ड्रग्स, गुजरात में पकड़ा गया, अडानी के पोर्ट पे पकड़ा गया। अरे भाई पहले नहीं पकड़ा जाता था, इसलिए देश के गली गली में वो बिकता था। अभी पकड़ा जा रहा है, इसका मतलब यह है कि सिस्टम साफ हुआ है। पकड़ने वाला कौन है? वहां पे भी बीजेपी की सरकार, केंद्र में भी बीजेपी की सरकार, तो छत्तीसगढ़ की पुलिस तो वहां जाकर के नहीं पकड़ रही, कांग्रेस पार्टी की तो पुलिस नहीं पकड़ रही, केरल से वामपंथी सरकार की पुलिस तो नहीं आ रही। ये तो पकड़ धकड़ इसलिए हो रही है क्योंकि सिस्टम क्लिंज हो रहा है। अदरवाइज पहले इन्हीं ड्रग्स को अंदर आने दिया जाता था और सारे अधिकारी माल खा करके बैठ जाते थे। अब ये करना मुश्किल हो रहा है और यही मैसेज देना चाह रहे कि केंद्र सरकार के इनिशिएटिव से, भारतीय जनता पार्टी की सरकारों के इनिशिएटिव से ये मुहिम चलाई जा रही है कि हिंदुस्तान से ड्रग्स का नामो निशान मिटाया जा सके।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।